Hello, hi, Namaste. Love Infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। मैं और मेरे डीएम बिल्कुल फिट एंड फाइन है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है इतना कंसर्न करने के लिए, क्योंकि मैं इन सात दिनों में वीडियो बना ही नहीं पाई और वो भी उसके लिए भी आप ही कारण है, क्योंकि आप लोग तुरंत गाइडेंस लेना चाहते हैं, तुरंत ही टैरो रीडिंग लेना चाहते हैं। अगर आप बुकिंग कुछ दिन पहले करा लें तो वो मेरे लिए ईजी हो जाएगा ताकि मैं वीडियोस बना सकूँ। Thank you so much. तो आज मैं लेकर आई हूँ कि ट्विन फ्लेम का ये वीक किस तरह के जाने वाला है, क्योंकि इस समय में आपका बहुत कुछ इमोशंस अप एंड डाउन हो सकते हैं। आप ट्विन फ्लेम है, डीएफ एनर्जी में है या डीएम, दोनों के साथ कुछ ना कुछ एनर्जी एक्सचेंज ज़रूर करेंगे आप दोनों। आप क्योंकि आपका जो ASCENSION पीरियड है ये बहुत ही एक नए लेवल का होगा, जो स्पिरिचुअल ग्रोथ है वो बिल्कुल नए लेवल की होगी और इसी में ही आपकी एनर्जी इधर-उधर वेस्ट भी हो सकती है और इसी वजह से आपको इस समय में अपने ऑरा को, अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करना सीखना होगा, या आता है तो उसे उस समय वाकई अप्लाई करना होगा। कई बार हम दूसरों की हेल्प करते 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 अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करना भूल जाते हैं, ध्यान ही नहीं रहता है, तो ऐसे में एनर्जी बहुत ही डिस्टर्ब हो जाती है। अपनी एनर्जी फॉर्म को प्रोटेक्ट करना ही होगा, क्योंकि एवरीथिंग is energy. Yes, जो भी कुछ आपके पास है, चीज़ें हैं, लिविंग थिंग है, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, रिलेशनशिप है, इमोशंस हैं, थॉट्स हैं, आपका डीएम है, उनके थॉट्स हैं, टेलीपैथी है, ये सब कुछ एनर्जी ही तो है। तो चलिए बात करते हैं इस वीक ट्विन फ्लेम्स की एनर्जी किस तरह के रहने वाली है। एक्चुअली आप एक तरह से एक्सेलरेट करेंगे अपनी जर्नी को टू the union. तो यूनियन किस तरह का है वो सबका अलग-अलग तरह का होगा। ये कलेक्टिव एनर्जी अपडेट मैं दे रही हूँ, किसी को रेजोनेट कर सकता है, किसी किसी को थोड़ा बहुत कम कर सकता है, या हो सकता है कि इस वीक नहीं तो नेक्स्ट वीक तक उनकी ये बात चली जाए, और या हो सकता है किसी का पहले ही इस तरह की बातें हो गई हों जो मैं अभी बताने जा रही हूँ, जो कि एस्ट्रोलॉजिकली एंड टैरो के माध्यम से भी सेम चीज़ें निकल कर आती हैं इस कलेक्टिव एनर्जी की। वो यह है कि इस वीक आपके जो ओल्ड रिजिड थॉट्स हैं और आइडियाज़ हैं वो रिलीज़ होंगे, चाहे वो सोसाइटी को लेकर हो या ट्विन फ्लेम जर्नी को लेकर या खुद आपके ट्विन फ्लेम को लेकर। ये आपसे यूनिवर्स करवाएंगे। हो सकता है कि आप वाटरी ड्रीम्स देखें, धुंध या बादल के भी ड्रीम्स आप देख सकते हैं, क्योंकि पर्सपेक्टिव आपका चेंज होगा। मदर गाइया यानी नेचर की तरफ आपका ज़्यादा ही कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। आप बहुत ही अच्छी तरह से नेचर को देख पाएंगे और थ्री डी लेवल पर शिफ्टिंग भी आपकी हो सकती है, यानी कि ऑफिस शिफ्टिंग या घर की शिफ्टिंग या घर के अंदर ही फ्लोर शिफ्टिंग या रूम शिफ्टिंग, ये शिफ्टिंग ज़रूर है।
और अगर इस तरह की शिफ्टिंग आपको ज़रूर नहीं दिखाई दे रही किसी भी तरह की थ्री डी लेवल की, तो ये माइंड शिफ्टिंग तो है ही, जिसमें कि आपका मैनिफेस्टेशन भी आ जाता है, आपका पर्सपेक्टिव भी चेंज हो जाता है, तो आपको लगेगा कि कुछ तो ज़रूर चेंज हुआ है। तो मेजर लाइफ चेंज इसी वीक में है, तो अपनी एनर्जी को भी संभालिए। ये सब आपके लिए अनकंफर्टेबल हो सकता है, बट डिवाइनली गाइडेड होगा, सो हैव फेथ। आपके ट्विन फ्लेम्स के साथ भी सेम मिररिंग हो सकती है, क्योंकि यूनिवर्स आपसे कह रहा है कि all the belief and ideas जो आपके, जो आपने अपने आप को स्टक करा हुआ है या जिन बिलीफ्स एंड आइडियाज़ ने आपको स्टक करके रखे हुए हैं, वो जेंटली वॉश्ड अवे हो जाएँगे, डेफिनेटली होंगे। थर्ड आई में टिंगलिंग सेंसेशन भी हो सकती है, अगर आप फील करते हैं तो पहले से भी ज़्यादा फील होने लगेगी। इनर वॉइस को आप सुनेंगे तो रेस्ट्रिक्टिव एंड फियर्स जो हैं आपके अंदर के, वो दूर होते चले जाएँगे इस वीक। बाहर से चाहे आप कितना ही कॉन्फिडेंट दिखते हो, लेकिन अंदर जो डर है उससे आप जूझ पाएँगे, बाहर निकल पाएँगे, ताकि आप ट्रूली इस मैजिकल वीक को एंजॉय कर पाएँ। मैनिफेस्ट किया हुआ भी आपका रियलिटी में बदलेगा। टैरो, ASTROLOGY या CONSULTATION बुक करवाने के लिए इस नंबर पर टेक्स्ट मैसेज करें ताकि fee structure and payment mode आपको पता चल सके। धन्यवाद। इस वीक आपका नो कांटेक्ट वाली जो सिचुएशन है ना, वो ख़त्म होगी, यानी कम्युनिकेशन फिर से होगा और हो सकता है कि आप दोनों कम्युनिकेट करने के बाद एक दूसरे से मिलें या डिजिटली भी अगर मिलते हैं, यानी कि वर्चुअली मिलते हैं, तो पर्पल गिफ्ट्स जैसे फ्लावर्स हो गया या कोई भी गिफ्ट आइटम है, वो आप दोनों एक दूसरे से शेयर करेंगे। पर्पल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाने में हो सकता है कि आप साथ में बैठें तो इसी तरह का खाना ऑर्डर करें जो कि पर्पल कलर का है। और अगर ऐसा हो सकता है कि आपका तो नहीं मिलने का तो इस वीक हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि आप अदर कंट्री में हैं, तो आप अपने लिए पर्पल कैंडल मेडिटेशन हो सकता है कि खरीदने की सोच रहे हो या जस्ट आपने अभी पर्पल कैंडल ऑर्डर किया हो, ताकि आप अच्छे से अपने इवनिंग एंड मॉर्निंग रिचुअल्स को निभा सकें। इस वीक में 11 11, 9 11, 11 9 9, 99 11 इस तरह के नंबर्स आपको बहुत दिखेंगे। ये सभी नंबर्स एंजल नंबर्स हैं। पुराने रिश्ते नाते जो आपको पॉजिटिवली सर्व नहीं करते थे वो छूटने लगेंगे और उनके जाने का या छूटने का आपको कोई बहुत बड़ा सदमा या गम नहीं होगा। आपको लगेगा कि इट्स ओके, क्योंकि जो हो रहा है वो होने दो, क्योंकि आप just go with the flow वाली एनर्जी में आ चुके हैं।
या आ चुके होंगे। ड्रीम आपको कई तरह के आने लगेंगे, कुछ अच्छे खुशनुमा, और हो सकता है कि ड्रीम में आप कुछ फ्लावर्स की भी सुगंध सूंघ लें, क्योंकि ड्रीम में अक्सर आप सुगंध को नहीं ले सकते, अक्सर यही होता है। लेकिन हो सकता है कि अब इस वीक में जो ड्रीम देखें तो उसमें इस तरह की बात आपके साथ हो। आपकी लाइफ से ड्रामाज पूरी तरह से बाहर होने वाले हैं इसी वीक और हो रहे होंगे, और आपको ये लगेगा कि कोई ना कोई हेल्पिंग हैंड है जो हमें मिलाने के लिए तैयार है। ये हेल्पिंग हैंड आपका कोई Soulmate हो सकता है, कोई ना कोई एक ऐसा हेल्पिंग हैंड ज़रूर आएगा, कोई गुरु हो सकते हैं, कुछ ना कुछ ऐसे हो सकते हैं जिससे कि आप दोनों का मिलन हो। इंटेलेक्चुअल बीइंग्स हैं, अगर आप ज़्यादा ही ज़्यादा ही बुद्धि से काम लेते हैं तो इस वीक स्ट्रेसफुल आपके साथ हो सकता है, यानी कि हेडेक आपको हो सकता है, बहुत ज़्यादा ही सिर में दर्द होना, हर समय ही रहना। बट ये कलेक्टिव एनर्जी अपडेट है, हो सकता है कि आप पर ये स्ट्रेस ना आए। ड्रीम में आप अपने डिसीज्ड लव पर्सन को, लव्ड वंस को देख सकते हैं। ड्रीम में आपके अपने एंसेस्टर्स दिख सकते हैं, आपके पूर्वज दिख सकते हैं, मे बी आपके एंसेस्टर्स आपको हीलिंग एंड ब्लेसिंग्स देते हुए आपको दिखें। इस वीक आप खुद को प्रेजेंट में जीने जीने लगेंगे कि चलो दिस इज़ लाइफ, कि कल क्या होगा मुझे नहीं पता, कल क्या हुआ था इट्स ओके, वो गॉन, पास्ट हैज़ गॉन, ये वाली बात आपके अंदर आ जाएगी कि अरे जो कल गए हुआ था उसको डिस्कस करने का क्या फ़ायदा, जो जा चुका है वापस आने वाला नहीं है, और आगे क्या होगा वो मुझे नहीं पता, तो मैं क्यों ना आज मैं जीऊँ। तो ये वाली बात आपके अंदर आ जाएगी। और तो और जो मैंने लिखा है कि yes it's a warning sign, वो मैं ये बताने वाली हूँ कि भीड़ में या गैदरिंग में आपको बहुत बार इस वीक में जाना पड़ सकता है ना चाहते हुए भी, और ऐसे में आप दूसरों के इमोशंस को बहुत ही जल्दी कैच करेंगे, और क्योंकि दूसरों की एनर्जी हमेशा प्योर पायस और हायर सेल्फ में नहीं हो सकती है। गैदरिंग में वही लोग आते हैं ना जिनको कुछ चाहिए, किसी और से चाहिए, तो गैदरिंग में हो सकता है आपको ना चाह के भी जाना पड़ जाए, और ऐसे में आप दूसरों की नेगेटिव वाइब्स को कैच कर लें और अपने हायर सेल्फ में राइज करने के बजाय आप थोड़ा डाउन आ जाएं। इस समय आपको अपना, इस समय यानी कि इस वीक में आपको अपना ऑरा क्लेंस करने के लिए सभी एफर्ट्स करने होंगे, चाहे वो वाटर से हो, फायर से हो, मड से हो, या भभूत यानी कि जो होली एशेस होती है ना, उसको अपने शरीर पर टच कराना, यानी कि प्रोटेक्शन आपको ज़रूर रखनी ही होगी, क्योंकि कलेक्टिव सफरिंग के बैगेजेस आपको ड्रैग डाउन कर सकते हैं। ड्रीम्स एंड टेलीपैथी से भी आप परेशान हो सकते हैं। ऐसा लग सकता है कि कुछ ट्विन फ्लेम्स को कुछ ट्विन फ्लेम्स को इस तरह से लग सकता है कि यार मैं तो पागल ही हो जाऊँगा, बस अब मेरा सिर फटने वाला है, अब मैं अब मैं इस दुनिया में नहीं रहूँगा या रहूँगी, कुछ इस तरह की बातें। If you feel tired, work by your intuition as much as possible. जितना ज़्यादा आप अपनी इंट्यूशन, बुद्धि को थोड़ा सा साइड कर दीजिए इस वीक। बुद्धि से काम लेते हैं, मतलब माइंड से आप ज़्यादा ही काम लेते हैं। कंप्यूटर वर्क है आपका, बैंक का काम है आपका, डॉक्टर्स हैं आप, इंजीनियर हैं आप, है ना, तो बहुत बड़े-बड़े इंटेलेक्चुअल काम करते हैं आप। तो थोड़ा सा इस मामले में, ट्विन फ्लेम जर्नी के मामले में थोड़ा बुद्धि को अगर साइड रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा एंड एक्शन लेना होगा। कई लोग बार-बार ट्विन फ्लेम्स जो है ना एक्शन लेना बोलती हैं तो वो कहते हैं कि हम क्यों एक्शन लें, वो लेगा एक्शन। एक्शन लेने का मतलब ये थोड़ी है कि सीधे कॉल कर दो, मैसेज कर दो, आई लव यू बोल दो, ये नहीं है एक्शन लेना। Action means take action on what inspires you most in this moment, क्योंकि यही आपको हेल्प कर सकता है। क्या आपको इंस्पायर कर रहा है, क्या आप सीख सकते हैं, क्या आपके अंदर स्किल्स हैं, उसे और कैसे डेवलप कर सकते हैं। इस वीक आपका ट्विन फ्लेम भी इन्हीं तरह की इमोशंस से गुजरेंगे और उन्हें भी पता चलेगा, यानी कि आपके डिवाइन मस्कुलाइन को, कि ट्रू डिवाइन लव क्या है, और ट्रू डिवाइन लव को ही वो मिस करेंगे, चाहे आपका ट्विन फ्लेम अदर वुमन के साथ जा रहा हो या डीएम जो है फीमेल भी हो सकती है, तो वो हो सकता है कि किसी किसी के साथ फिजिकल रिलेशनशिप में जा रहे हों। ऐसा भी डिस्टॉर्टेड एनर्जी में रहता है, डिस्टॉर्टेड मस्कुलाइन एनर्जी में रहता है बेसिकली, सही वर्ड बोलूँ तो। तो अगर आपका भी पर्सन या डिवाइन मस्कुलाइन डिस्टॉर्टेड एनर्जी में है और दूसरों के साथ सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में इंगेज्ड हैं, तो उनको आप अपनी जगह खींचने के लिए जस्ट आपने ही अपनी हायर एनर्जी को बनाए रखना है। और बहुत ज़्यादा ये जो गेट टुगेदर होता है ना, इसमें जाने से बचना है। और अगर चले भी जाना पड़ेगा, जाना भी पड़ गया, हो सकता है कोई काउंसलिंग के लिए ही आप जाएं तो भीड़ तो होती है, तो ऐसे में आप अपना ऑरा को पहले क्लेंस करें एंड then बाद में भी क्लेंस करें। अपने आप को प्रोटेक्ट ज़रूर करें, प्रोटेक्शन देना बहुत ज़रूरी है। तो ये बात है। और अगर आपका ट्विन फ्लेम वाकई ट्रू डिवाइन लव को मिस कर रहे हैं तो वो वाकई वापस आपके पास आएंगे, बशर्ते कि आप किसी और के साथ फिजिकली इंगेज ना हो। ये भी शर्त है, <laughs> ये चीज़ को ध्यान रखना होता है। Remember that belief is the key. ये मैंने इसलिए कहा क्योंकि जो ट्विन फ्लेम थ्री डी पर मिलना या रीयूनाइट होना पॉसिबल ही नहीं हो, उनको लगता हो, तो वो भी अगर मैनिफेस्ट करें और अपनी लाइफ से कुछ बड़ा सोचें तो इस टाइम में, इस वीक में हो सकता है। कुछ भी पॉसिबल है इस यूनिवर्स में, मांगे तो सही, ask and receive. So dream big और उसे सच होता हुआ खुद अपने आंखों के सामने देखें। Thank you so much and ध्यान रखें अपना, अपनी एनर्जी का, अपने ऑरास का और बिल्कुल पूरी तरह से प्रोटेक्टिव रहें इस वीक में। किसी से झगड़े नहीं, उलझे नहीं। कोशिश करें कि आपके थॉट्स भी क्लीन, प्योर एंड पायस हो, just like water. Thank you so much. Bye bye.